टाटा बना Air India का नया मालिक, सबसे ज्यादा बोली लगाकर खरीदा Air India, सरकार ने लगाई फाइनल मुहर। जी हां, घाटे में चल रही Air India का अब Tata sons नया मालिक बन गया है। टाटा ने सरकारी विमानन कंपनी Air India के लिए बोली जीत ली है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार अब TATA Group Air India का नया मालिक होगा। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि मंत्रियों के एक पैनल ने एयरलाइन के अधिग्रहण के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। आने वाले दिनों में एक आधिकारिक घोषणा की उम्मीद है। हम आपको बता दें कि Air India के लिए TATA Group और स्पाइस जेट के अजय सिंह ने बोली लगाई थी। रिपोर्ट के मुताबिक सरकार इसकी घोषणा जल्द कर सकती है। दिसंबर तक टाटा को Air India का मालिकाना हक मिल सकता है। आपको बता दें कि jrd tata ने उन्नीस सौ बत्तीस में टाटा एयरलाइंस की स्थापना की थी। दूसरे विश्व युद्ध के वक्त विमान सेवाएं रोक दी गई थी। जब फिर से विमान सेवाएं बहाल हुई तो उनतीस जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को टाटा एयरलाइंस का नाम बदलकर उसका नाम Air India लिमिटेड कर दिया गया। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में Air India की उनचास फीसदी भागीदारी सरकार ने ली थी। उन्नीस सौ तिरपन में इसका राष्ट्रीयकरण हो गया।